एक दिन एक गीदड़ ने एक जंगली सुअर को अपने दांतों को पेड़ के तने के साथ रगड़ते हुए देखा। काफी देर सोचने के बाद भी गीदड़ की समझ में नहीं आया कि आखिर जंगली सुअर ऐसा क्यों कर रहा है। गीदड़ के पूछने पर जंगली सुअर ने कहा।
शिकारियों का सामना करने के लिए।
गीदड़ ने कहा।
फिलहाल तो मुझे कोई खतरा दिखाई नहीं दे रहा है, फिर क्यों ऐसा कर रहे हो?
तब सुअर बोला,
आग लगने के बाद कुआं खोदना कहाँ की बुद्धिमानी है। अगर कभी किसी शत्रु का सामना करना पड़ जाए तब अपने दांतों को पैना करने का समय कहाँ मिलेगा।
शिक्षा आने वाले खतरों के प्रति पहले से ही सावधान रहना चाहिए।